क्या आपके पास में Bajaj EMI card है और EMI card में आप अपना bank account change करना चाहते हैं तो आपने बिल्कुल सही वीडियो पर क्लिक किया है। इस वीडियो में हम जानेंगे Bajaj EMI card में आप घर बैठे अपने bank account को कैसे चेंज करेंगे, bank account change करने के लिए आपको क्या प्रोसेस करना होगा, कंप्लीट प्रोसेस इस वीडियो में हम जानेंगे। तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिए और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं, पहली बार आपने विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको बैंकिंग, लोन और क्रेडिट कार्ड से रिलेटेड इंफॉर्मेशन सबसे पहले मिले। Bajaj EMI network card में bank account online change करने के लिए आपको एक प्रोसेस करना होगा। वो प्रोसेस आपको मैं यहाँ पर लाइव बताने वाला हूँ। ये प्रोसेस आप जैसे ही कंप्लीट करते हैं आपके Bajaj EMI card में न्यू bank account link हो जाएगा। उसके बाद में आप जब भी Bajaj EMI card से शॉपिंग करेंगे या फिर आपकी रनिंग में भी EMI continue आ रही है तो आपके न्यू bank account से हर महीने की 2 तारीख को आपकी EMI debit होती रहेगी। Bajaj EMI card में bank account change करने के लिए आपको अपने मोबाइल या फिर पीसी में गूगल क्रोम ओपन कर लेना है। उसके बाद आप टाइप कीजिए bajajfinserv.in। जैसे ही आप इस वेबसाइट पर विजिट करते हैं तो आपके सामने इस टाइप का इंटरफेस ओपन हो जाता है। लेफ्ट साइड में आप देख सकते हैं 3 लाइन आपको दिख रही है, इस पर आपको क्लिक करना है तो आपके सामने मेनू बार ओपन हो जाएगा। My account के जस्ट सामने आपको एक एरो मिलेगा, इस पर क्लिक करना है तो आपके सामने second interface sign in to my account open हो जाएगा। यहां पर आपको सिंपली अपने मोबाइल नंबर एंटर करने हैं जो आपके Bajaj EMI card से लिंक है। उसके बाद आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ टाइप करनी है और आप गेट OTP पर क्लिक कीजिए। आप गेट OTP पर क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल नंबर पर एक OTP जाएगा। OTP आप यहां पर एंटर करके सबमिट पर क्लिक कीजिए। आप OTP enter करेंगे तो आपका यहां पर अकाउंट लॉगिन हो जाएगा। उसके बाद आपको सिंपली क्विक पे पर क्लिक करना है। क्विक पे पर आप क्लिक करेंगे तो आपको यहां पर चेंज स्वैप bank account का ऑप्शंस मिलेगा। आप इस पर एक बार क्लिक कीजिए। जैसे आप क्लिक करते हैं तो आपके सामने आपके एक्टिव लोन शो हो जाएंगे। जो भी आपने Bajaj EMI card से शॉपिंग की है, आपके एक्टिव लोन है वो आपके सामने रहेंगे। अब गाइस यहाँ पर समझने वाली बात है, आप सिलेक्ट ऑल पर क्लिक कीजिए तो जितने भी आपके एक्टिव लोन है उनमें आपका bank account change हो जाएगा। उसके बाद जब भी 2 तारीख आएगी आपकी EMI debit होती थी वो डेबिट आपके न्यू अकाउंट से होने लगेगी। तो सिंपली गाइस यहां पर हम नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ई मैंडेट का पेज ओपन हो जाएगा। आपको अपने बैंक का name, IFSC code, account number, account type ये एंटर करने के बाद आपको सबमिट करना होगा। तो सबसे पहले आप बैंक नेम में उस बैंक का नाम यहां पर सूच कीजिए जिस bank account को आप Bajaj EMI card के साथ में लिंक करना चाहते हैं। एग्जाम्पल के लिए यहां पर हम SBI को चूज करते हैं।
तो मैंने अपना bank account यहाँ पर चूज कर लिया है। उसके बाद मैं अपना IFSC code enter करूंगा। IFSC code enter करने के बाद आपको अपने अकाउंट नंबर टाइप करने हैं। अकाउंट नंबर टाइप करने के बाद आपको अपने अकाउंट का टाइप यहाँ पर मेंशन करना है, आपका सेविंग अकाउंट है या फिर करंट अकाउंट है। तो मैं यहाँ पर सेविंग अकाउंट को चूज कर लेता हूँ। उसके बाद आप यहाँ पर देखिए mandate start date, mandate end date, 10 साल के लिए आपका यहाँ पर ई मैंडेट हो जाता है। फ्यूचर में आप जो भी Bajaj EMI card के थ्रू प्रोडक्ट बाय करेंगे, आप जिस bank account को भी मेंशन कर रहे हैं उसी bank account से आपकी EMI debit होगी। गाइस आपको इतना ही फिल करना है। उसके बाद आप सिंपली सबमिट पर क्लिक करेंगे। आप सबमिट पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने नया इंटरफेस ओपन होगा। Customer name, mobile number, IFSC code, bank name, city, bank account number, bank account को आप यहाँ पर विजिबल भी कर सकते हैं। ब्रांच, आपने जो भी बैंक एंटर किया है उसकी ब्रांच भी यहाँ पर आपको दिखाई देगी। अब गाइस सिंपली आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करना होगा। रजिस्ट्रेशन आप नेट बैंकिंग और डेबिट कार्ड के थ्रू कर सकते हैं। तो आपको यहाँ पर राइट कर लेना है, तो आपका डिस्क्लेमर है वो ऑटोमेटिकली यहाँ पर चेकबॉक्स है वो राइट हो जाएगा। सिंपली आप यहाँ पर वापस सबमिट पर क्लिक कीजिए। आप सबमिट पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इंटरनेट बैंकिंग और ATM debit card का ऑप्शन आएगा। तो जो भी आपके पास में अवेलेबल है उसके थ्रू आप अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो हमारे पास में यहाँ पर डेबिट कार्ड है, तो मैं यहाँ पर डेबिट कार्ड को चूज कर लेता हूँ। उसके बाद मैं सबमिट पर क्लिक करूंगा। अब गाइस आपके मोबाइल नंबर पर एक सिक्योरिटी पासवर्ड जाएगा, तो उसको आप यहाँ पर एंटर करके सबमिट कीजिए। जैसे ही मैं कंफर्म पर क्लिक करता हूं तो मेरे सामने डेबिट कार्ड शो करने लगता है। तो यहाँ पर मैं इसको चूज करके कंफर्म पर क्लिक करूंगा। मैं कंफर्म पर क्लिक करता हूं तो मेरे सामने डेबिट कार्ड नंबर एंटर करने का ऑप्शन आ जाता है। यहाँ पर डेबिट कार्ड नंबर ऑटोमेटिकली आ गया है। हमें यहाँ पर expiry month and expiry year enter करना है। अपने कार्ड होल्डर का नाम आप एंटर कीजिए। उसके बाद आपके डेबिट कार्ड का पिन क्या है वो भी आप यहाँ पर एंटर कर लीजिए। आपको यहाँ पर सामने एक कोड दिखाई दे रहा है, वो आपको यहाँ पर एंटर करना होगा। ये सब डिटेल फिल करने के बाद में आपको प्रोसीड पर क्लिक करना है। जैसे ही आप प्रोसीड पर क्लिक करते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं your debit card validation is success, हमारा सक्सेसफुली वेरिफिकेशन है वो हो चुका है। अब हम यहाँ पर वेट करते हैं तो हमारे सामने ऑटोमेटिकली यहाँ पर रिडायरेक्ट होकर एक दूसरा इंटरफेस ओपन हो चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हैं Bajaj finance limited payment detail आप देख सकते हैं, आपके रेफरेंस नंबर आपको देखने को मिलेंगे, अमाउंट आप यहाँ पर देख सकते हैं जो भी ECS का अमाउंट है, and bank account number, mandate start date, mandate end date, customer name, IFSC code, frequency, अमाउंट डेबिटेड फॉर कमीशन, तो यहाँ पर ओनली फॉर 1 रुपया है। ई मैंडेट के लिए SBI charge करता है। ये वेरिफिकेशन के लिए ओनली फॉर डेबिट होता है या फिर क्रेडिट हो सकता है। टाइप ऑफ डेबिट आप देख सकते हैं, mandate amount in word 1 rupees only. तो गाइस अब आपको सिंपली यहाँ पर टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है और यहाँ पर आप एक्सेप्ट वाले बटन पर क्लिक करेंगे। तो जैसे ही मैंने यहाँ पर क्लिक किया तो आप देख सकते हैं your payment was successful और ऑटोमेटिकली रिडायरेक्ट ये हो गया है और हमारे सामने वापस दूसरा इंटरफेस जो भी मर्चेंट की साइट है यानी कि बजाज की साइट है उस साइट पर हम ऑटोमेटिकली आ जाते हैं। यहाँ पर मैंडेट रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली आ चुका है, हमारा मैंडेट है वो सक्सेसफुली रजिस्ट्रेशन हो चुका है। अब गाइस जब भी हमारा जो भी नेक्स्ट EMI आएगा, नेक्स्ट EMI हमारे न्यू bank account से ऑटोमेटिकली डेबिट होना स्टार्ट हो जाएगा। तो गाइस आप इसी प्रोसेस को फॉलो करके आपके पास में अगर Bajaj EMI card है उसमें आप bank account change करना चाहते हैं तो सिंपली इसी स्टेप से आप अपना bank account change कर सकते हैं। I hope कि ये इंफॉर्मेशन आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ में और हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आपको बैंकिंग, लोन और क्रेडिट कार्ड से रिलेटेड इंफॉर्मेशन सबसे पहले मिले।